कि नमस्कार दोस्तों रादे रादे जैश्री शाम जैश्री किष्णा बुलो हरे के सारे की जै तीन बान दारी की जै बुलो खाटू नरेश की जै बुलो लगदा तारे की जै दोस्तों आज मैं अपने यूटूब चैनल अगरवाल प्रपेटीज एंड बिल्डर्स में एक ब प्लक्ष में घुली की शुपकामना है मेरे सभी देशवाशियों को मेरे से भी यूटूब सब्सक्राइबर को और सभी आम जनता को जितना भी जो पबलिक है जो हमारे यूटूब चैनल में देखते हैं और सभी जितने भी हमारी माताई भेने बुजूर्ग महिलाएं जो के लिए एक बार फिर शुपकामना है, बहुत ही अच्छा परीवार, बहुत ही अच्छा ये जो हमारा जो होली मंगल मिलन का जो प्रोग्राम होता है, होली का जो महुतसम मनाया जाता है, दोस्तो मैं चाहूंगा सभी शुक्षांती से अपने परिवार में इसको तो आर को बहुती रंगा-रंग मनाए और बहुती खुशियों के साथ तो दोस्तो अब मैं दिखाना चाहूंगा आज मैं आपके लिए क्या लेके आया हूँ ऐसी क्या चीज है जो रंगा-रंग है तो दोस्तो यह जो हमारा फ्लैट है बजट में भी रंगा-रंग और वैसे भी रंगा-रंग है तो क्योंकि दोस्तो ऐसी चीज ऐसी यूनिट ऐसा फ्लैट कहीं नहीं मिलेगा दोस्तो क्योंकि सबसे कम बजट 21 लाख रुपे में फ्लैट 2BHK का फ्लैट और बिल्डिंग मेरी है दोस्तों ये दोस्तों साथ गज़ के अंदर ये बिल्डिंग है ये यूनिट है आपके जो पेपर भी नाम होंगा अराउंड 52 गज़ के पेपर ऑन कार्पेट एरिया और सुपर एरिय के अगर मैं बात ये यूनिट है गजो पूरी बिल्डिंग है एक यूनिट के ओपर चार फ्लैट है विद लिफ्ट है और दोस्तों कार पार्किंग भी इसमें एबलेवल है कार पार्किंग के एक लाख रुपे एक्स्टा हैं वह जो भी चाहें जो भी हमारे भाई बंदाएंगे जो बात लेना चाहते हैं या विदाउट कार पारकिंग लेना चाहते हैं दोस्तों बहुती अच्छा फ्लेट अब मैं दिखाना चाहूंगा दोस्तों जो लिविंग एरिया में खड़ा हूँ यहां आप देख रहे हैं सोफा लगा हूआ है अगर आप वित्वर नीचल लेंगे तो पचाज जार रुपे आपको सिरफ पे करने हैं और यह सेटिंग यह सोफा यह आप ही का हो जाएगा तो दोस्तों यह सेंटर टेवल दो पफी एलेडी पैनल यह सारी चीज़ा आप देख सकते हैं दोस्तों आप पर काम देखें फॉल्स लिंग वर्क और नीचे आप सामने भी देख सकते हैं एसी का पाई इस्टॉल किया हुआ है साथ में वाल पेपर हमने इसमें लगाया हुआ तो दोस्तों काम देखें काम की क्वालिटी देखें कितना अच्छा काम है कितना सुपीरियर साथ में फैन आप देख सकते हैं यह भी हमारी तरफ से गिफ्टिन है और यह इस फ्लैट के अंदर दो तीन नहीं चार फैन आपको मिलेंगे अब मैं दोस्तों बताने चाहूंगा वाश्रूम के अंदर आप जैसे कि हम बोलते हैं हमेशा से एक गीजर एक गीजर नहीं मैं आपको दो गीजर दूँगा होली के उपलक्ष में जैसे एक फैन हमने बढ़ाए ऐसे ही एक गीजर भी आपका बढ़ा दिया है तो दोस्तों काम आपको मिले गई साथ में आपको सारे पेंट्स वार भी देख सकते हैं पूरा वाशेवल पेंट है रॉयल शायन का पेंट हम अपनी हर बिलिंग के अंदर लगाते हैं वही सारा काम जैसा कि हम आपको दिखाते हैं अब आप इसका आप ड्राइंग एरिया जो लिविंग को पर चार जैसे मैंने आपको फ्रेंट बता हैं दो फ्रेंट साइड अगया हुआँ अगया हो PA अपको पहले वह स्वेंडेक हैं के यहाँ नत्वारा पता हुआ हो पाते हो पर जो ऑगया हुआ अपको पहले लिए काम मैंने प्हुर्णिक सब्सक्राइब को का सब्सक्राइब काम की साले से हमेज़ है की क्वालिटी से मैं चिमने को यहां सब्सक्राइब कर देंगे और णिभर याँ सकते हैं सिंख और नेनो वाइट जो पत्ता लगाया हुए यह सारी चीज़ें को मैंने क्योंकि हर बिल्डिंग के अंदर सेमी काम हमारा होता ही है लेकिन बस यह कि आपको क्या चीज मिल रही है नक्षा क्या है और उसके अपको इसमें क्या मिल रहे हैं तो दोस्तों दो वाश है तो दोस्तों आगए हम अपने इस बैड्रूम के अंदर यहां पर भी आप स्पेंज देख सकते हैं जो हमने कवर्ड बनाई है यह भी आप देख सकते हैं पूरी जो यह कवर्ड है पूरा ही कवर्ड किया हुआ इसको साथ में कुल्टिंग का काम किया हुआ है बैड के आपको लीविंग एरिया मिल रहा है साथ ही बैडरूम के अंदर भी आपको एक लीडी पैनल वह भी हमाई तरफ से अब आते हैं दोस्तों अपने वॉश्ण के इंदर जैसे कि मैंने आपको बताया है एट्रैज्ट वाश्रूम यह जो हमारे पैड्रूम के साथ है थोड़ा काम उपर आप फॉल से लिंग वर्क भी देख सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें वाल पेपर ये भी हमने आप इंस्टॉल किया है लगा दिया है हो सकता है आपको इस wall पे अच्छा ना लगे किसी कमरे की दूसरी wall पे भी आप इस wall पेपर की वज़ये कोई कोई दूसरा wallpaper आप हमारे से लगवा सकते हैं और इसके अलावा अगर आपको wallpaper नहीं लगवा ना तो उसके अलावा भी अपने according कोई भी काम हैप हमारे से उसके एवज में करवा सकते हैं तो दोस्तों मैं लेके चलूँगा आपको इसके सेकेंड बेडरूम के अंदर यहापर भी आप देख सकते हैं पूरा स्पेस आप देखें स्पेस के साथ साथ हवादार रोशनी वाला ही घर क्योंकि इस पेस तो हर बिल्डिंग के अंदर होता है लेकिन रोशनी आप मेरे को देखें दिन में यह जो वीडियो हमारी बन रही है लेकिन सारे डोर बन दोने का बाद भी कितनी रोशनी है और आप देखें जहां मैं खड़ा हूँ एरिया एरिया भी आप देख सकते हैं मतलब जो हमारे पास इसका स्पेस बेड लगने के बाद भी कितना बड़ा बेडरूम साइज आपको मिल रहा है उसके बाद दोस्तों उपर काम देखें नियू डिजाइन साइज एक दम बिल्कुल बिल्कुल एंटीक है तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाना चमगा इस बेडरूम की जो वेंटिलेशन है वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पर एसी विंडो दी है नीचे विंडो देदी आप चाहें तो अपना कूलर यहां लगा सकते हैं क्योंकि सबी घरों में जुरूई है एसी होता है कई कूलर होता है और मैं आपको दिखाना चाहूंगा इसका सेकंड वाश्रूम वाश्रूम भी आप देख सकते हैं स्केर के अंदर है बहुत ही बढ़ा वाश्रूम आपको मिल रहा है टाइलिंग वर्क भी आप देखें बहुत ही सुन्दर इसकी टाइल्स है कंप्लिटिट काम के साथ इसमें टाइवेटर वाल हैंगिंग शीट सारा कंप्लिटिट वर्क में आपको देंगे अब दोस्तों लेके चलूँगा इसकी फ्रेंट बालकनी के उपर यहां पर भी पर दिया हुआ है और इलेक्टिशी पॉइंट आपको यहां मिल रहे हैं तो दोस्तों आप करते हैं सबसे पहले आपको यह जो प्रॉपर्टी कहां मिलने वाली है और इसका बजट और इसके बजट तो मैं आपको बताई चुका हूं और डिस्टेंस दोनों चीज़े मैं आ करा देंगे और दोस्तों आपको कहना चाहरा हूं कि कहीं लोग बोलते हैं कि 98% तक क्योंकि नकल करने में किसी का कुछ नहीं जाता यह एक्जाम नहीं है कि कोई भी आए और नकल कर ले बहुत से लोग यह बोलने लगे हैं कि 100% तो दोस्तों जब तक आप किसी प्रॉपर्टी दे पाएगा क्योंकि कुछ ना कुछ है मांट हमें बैंक में वीशो करना होता है और वो सारी चीजे मैकसिमम नहीं हो पाती तो दोस्तों मैं चाहूंगा आप जल से जल जल आए और अपने सब्रों घर को शाकार बनाए नमस्कार दोस्तों राधे राधे जै आशे किर साथ